Hello and welcome to online Adda for study for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एक बड़ी अपडेट को लेकर सत्तर हज़ार छः सौ बानवे पदों पर नई शिक्षक भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दिया गया है, जिसके माध्यम से आपको बहुत सारी जानकारी दी जाएगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर इसके आवेदन से लेकर एग्जाम डेट के बारे में भी, और इसके अलावा योग्यता क्या देखने के लिए मिल रही है, कौन कौन इसमें आवेदन करेगा, टीईटी को लेकर नेगेटिव मार्किंग सिलेबस के बारे में क्या क्या आप सभी से पूछा जाएगा। इसके साथ साथ TGT PGT को लेकर भी हम बात करने वाले हैं। डिटेल में जानकारी दें उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि B.Ed Vs BTC मामले की वजह से बीएड और बीटीसी करने वाले दोनों ही अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती को भूलकर आपस में अपनी अपनी योग्यता साबित करने में लगे हुए हैं। जैसे कि बीएड करने वाले अभ्यर्थी प्राइमरी में सम्मिलित होने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीटीसी वाले अभ्यर्थी उनको बाहर करने के लिए लगे हुए हैं। लेकिन ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑर्डर के आ जाने के बाद से बीएड अभ्यर्थी खास तौर पर सबसे ज़्यादा परेशान हैं। लेकिन अब उनके लिए एक बड़ी और अच्छी खबर देखने के लिए मिली है, जहां पर सत्तर हज़ार छः सौ बानवे पदों पर नई शिक्षक भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और अगर बात की जाए बीटीसी यानी कि डीएलएड के बारे में कि क्या सिक्स टू एट की जूनियर वैकेंसी से डीएलएड को बाहर किया गया है, तो इसका जवाब है येस और नो, यानी कि बाहर किया भी गया है और नहीं भी। लेकिन इसको आपको समझना पड़ेगा और उसको समझने के लिए वीडियो पूरा देखना होगा और अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर भी कर दें, जिससे कि किसी प्रकार की कोई भी भ्रांति उनके मन में ना रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस भर्ती की डिटेल जानकारी के बारे में। पहले मैं आप सभी को कुछ मेन मेन जानकारियां दिखा दूंगा, फिर उसके बाद हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर जाएंगे, जिससे कि आपके मन में कोई सवाल ना रहे, क्योंकि सबसे ज़्यादा अभ्यर्थी इसी के बारे में सवाल करके पूछते हैं और इसको हम क्लियर भी कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में, तो सत्तर हज़ार छः सौ बानवे पदों पे आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिलती है, जिसको लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ से जारी कर दिया गया है। इस पर हम बाद में बात कर लेंगे। लेकिन अगर बात की जाए इसके आवेदन को लेकर, तो इसके जो आपको आवेदन देखने के लिए मिल रहे हैं वो अक्टूबर महीने यानी कि अगले महीने से ही इसके आवेदन शुरू हो रहे हैं। अगर बात की जाए इसकी एग्ज़ाम के बारे में, तो 26 नवंबर तक आपका जो एग्ज़ाम है वो आयोग की तरफ से कराए जाने की तैयारी की जा रही है। अब एग्ज़ाम को इसके अलावा आवेदन की तारीखों के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता दूं, क्योंकि यहाँ पे जो जानकारी दी गई है आयोग की तरफ से वो ये है कि 15 अक्टूबर तक इसके जो आवेदन है वो लिए जाएंगे और उसके बाद में लगभग एक या सवा महीने के बीच में ही आपकी परीक्षा करवा ली जाएगी। तो ऐसे में आप लोग इसके लिए तैयारी अभी से शुरू कर दें, जिससे कि आपको दिक्कतों का सामना न करना पड़े। इसी तरीके से एज लिमिट की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है 21 से लेकर 37 तक आप सभी आवेदन कर सकेंगे।
बाकी अगर बात की जाए आपकी टीईटी के बारे में तो यहाँ पे आपसे यूपी टीईटी नहीं सीटेट मांगा जाएगा, क्योंकि आप अदर स्टेट के तौर पे आवेदन करेंगे तो आपके पास में क्या होना चाहिए, बीटेट होना चाहिए और इसके अलावा सीटेट होना चाहिए, तो आप इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं। इसी तरीके से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात की जाए तो यहाँ पर बीएड, डीएलएड और बीटीसी को लेकर, लेकिन हमने स्टार्टिंग में कहा था आपको कि बीटीसी इसमें से बाहर है क्या, तो इस पर भी थोड़ी सी डिटेल में बात कर लेते हैं कि क्या सिक्स टू एट से जो बीटीसी अभ्यर्थी है वो बाहर हैं। तो हाँ, इस पर जो बीटीसी डीएलएड को लेकर बात की जा रही है, इसमें एक डीएलएड बाहर भी है और एक डीएलएड अंदर भी है। कैसे समझ लीजिए। डीएलएड आप सभी को कई तरीके के देखने के लिए मिलते हैं। एक होता है कि ट्वेल्थ प्लस यहाँ पर डीएलएड करवा दिया जाता है, ठीक है। एक होता है एनआईओ से डीएलएड, एक होता है जो उत्तर प्रदेश के अंदर बीटीसी करवाया जाता है, इसका नाम बदल के डीएलएड कर दिया और उसके बाद कोई शिक्षक भर्ती भी नहीं निकाली। तो फिलहाल यहाँ पे जो ट्वेल्थ के बाद डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी होते हैं, ट्वेल्थ के ट्वेल्थ के बाद में डीएलएड करने वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पर शिक्षक भर्ती में बैठने का मौका नहीं दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। ट्वेल्थ प्लस डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी यहाँ पर जूनियर की शिक्षक भर्ती से बाहर रहेंगे, याद रखा जाए। लेकिन जो डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड करते हैं उनको इस वैकेंसी में बैठने का मौका मिलेगा। तो ऐसे डीएलएड वाले अभ्यर्थी बाहर हैं और ऐसे डीएलएड वाले अभ्यर्थी अंदर हैं, ये आपके पूरे माइंड में क्लियर हो गया होगा, कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं है। ट्वेल्थ प्लस डीएलएड जूनियर में आवेदन नहीं करेंगे, लेकिन ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड जूनियर में आवेदन करेंगे। अगर बात की जाए नेगेटिव मार्किंग के बारे में तो नेगेटिव मार्किंग आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी, क्योंकि हाल ही में बिहार शिक्षक भर्ती में प्राइमरी में नेगेटिव मार्किंग लगाई गई थी, एग्जाम से पहले हटा दी गई थी, तो इसमें भी आपको नेगेटिव मार्किंग देखने के लिए नहीं मिलेगी। सिलेक्शन कैसे होगा, आपका रिटन एग्जाम देखने के लिए मिलेगा, उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। अगर बात की जाए यहाँ पे पोस्ट वाइज वैकेंसी के बारे में तो लिखा हुआ है कि जूनियर की जो आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी वैकेंसी जूनियर की है। टीजीटी और पीजीटी की बात की जाए तो अठारह हज़ार आठ सौ अस्सी और अठारह हज़ार आठ सौ तीस आपको TGT PGT की वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जो कि अलग अलग पोस्ट रहेंगी। सिलेबस को लेकर अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप सभी का जो आपका कंसर्न सब्जेक्ट होगा, ठीक है, सब्जेक्ट प्लस जीएस आप सभी से पूछा जाएगा, क्योंकि अभी क्वेश्चन को लेकर यहाँ पे कुछ कंफर्म नहीं किया गया, लेकिन हम कह सकते हैं कि आपका सब्जेक्ट होगा, ठीक है, सब्जेक्ट प्लस आपका जो जीएस है वो पार्ट आप सभी से पूछा जाएगा, उसके आधार पे आप लोग इसमें एग्जाम देंगे। तो अपने सब्जेक्ट पे आप सभी कमांड करना शुरू कर दें। अब सवाल देखने के लिए एक और मिलेगा, जब बात यहाँ पे सब्जेक्ट की की जा रही है तो कॉम्बिनेशन को लेकर देखो, अगर वैकेंसी सब्जेक्ट वाइज निकाली जाती है तो निश्चित तौर पर यहाँ पे कॉम्बिनेशन आपसे मांगा जाएगा, और अगर वैकेंसी सीधे तौर पे निकाल दी जाती है तो उसमें आपका कॉम्बिनेशन देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो फिलहाल इसको लेकर आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा। लेकिन जो आपकी TGT PGT की वैकेंसी निकाली जाएगी, जो कि मैंने आप सभी को पहले ही बताई, उसमें क्या होगा कि उसमें जो आपका पहले सिलेबस पूछा गया है आप उसी के अनुसार अपनी तैयारी कर सकते हैं। TGT और PGT के अंदर उसमें कोई बदलाव देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर कोई बदलाव होगा तो सिक्स टू एट की जूनियर वैकेंसी में ही होगा। तो ऐसे में काफ़ी चीज़ें मैंने आप सभी की क्लियर कर दी हैं जो सबसे ज़्यादा काम की होती हैं। आवेदन आपके अक्टूबर यानी कि अगले महीने में शुरू होने जा रहे हैं और एग्जाम आपका 26 नवंबर तक करा लिया जाएगा बीपीएससी आयोग की ओर से। अब अगर बात की जाए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में तो कल की तारीख में शिक्षा विभाग पटना बिहार के माध्यम से प्रेस नोट जारी करते हुए जानकारी दे दी गई, जिसमें उन्होंने बताया कि यहाँ पे अगर बात की जाए माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के अंदर 18,830 और माध्यमिक के शिक्षक की बात की जाए तो 18,880 पद आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें सिक्स टू एट यानी कि जूनियर के लिए इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी पदों पर वैकेंसी निकाली जा रही है, जिसमें कुल मिलाकर टोटल पदों की संख्या यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी उनहत्तर हज़ार छः सौ बानवे। एक हज़ार जो पद आपको देखने के लिए मिलेंगे वो अन्य पिछड़ा वर्ग के होंगे, जिनको मिलाकर सत्तर हज़ार छः सौ बानवे पदों पर ये वैकेंसी होने जा रही है। अब इसमें आपके TGT PGT के भी काफ़ी बड़ी संख्या में पद होंगे। हाल ही में एसटीईटी परीक्षा भी देखने के लिए मिली है, जिन्होंने एसटीईटी परीक्षा दी होगी वो TGT PGT में आवेदन करेंगे और जिन्होंने यहाँ पर सीटेट परीक्षा दी होगी सिक्स टू एट वाली सिक्स टू एट वाली वो यहाँ पे जूनियर की वैकेंसी में आवेदन करेंगे। चूँकि ये वैकेंसी बिहार से निकाली जा रही है तो इसमें आप सभी को आरक्षण देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो भी बिहार की शिक्षा नियमावली है उसमें अदर स्टेट वाले अभ्यर्थियों को या किसी भी राज्य में अदर स्टेट वाले अभ्यर्थियों को आरक्षण नहीं दिया जाता है। तो फिलहाल सारी चीज़ें मैंने आप सभी की क्लियर कर दी हैं। अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। हाँ, सिलेबस को लेकर आपके मन में सवाल होगा, चूँकि सिलेबस को लेकर मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें आपको बताऊंगा कि क्या-क्या आप सभी का पूछा जाएगा, उसके लिए थोड़ा सा इंतजार कर लेना। बस सब्जेक्ट प्लस जीएस पे आप सभी अपनी कमांड कसना शुरू कर दें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.